Everyone, welcome to study journey with you. Friends, आज मैं आप लोगों को Psychology का एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ाने वाली हूँ, जो कि आप लोगों ने पहले भी पढ़ा होगा और आज आप लोग कुछ ना कुछ नया ही सीखेंगे, तो इसलिए वीडियो को आप लोग कंप्लीट देखिएगा। jean Piaget, ऐसा कोई भी टीचिंग का एग्ज़ाम नहीं है, CTET, HTET, R TET, जहाँ पे jean Piaget से रिलेटेड क्वेश्चन ना बनते हों। ओके, इवन आपके बीएड या जेबीटी के जो भी पेपर थे उसमें भी आप लोग jean Piaget को पढ़ते हो। ओके, तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो जो jean Piaget थे वो कहाँ के निवासी थे, ये क्वेश्चन भी काफ़ी बार पूछा जाता है, तो आपको ध्यान रखना है। jean Piaget स्विट्जरलैंड के निवासी थे और ये क्या थे, एक बायोलॉजी के प्रोफेसर थे। ये कोई मनोवैज्ञानिक नहीं थे, ये एक बायोलॉजी के प्रोफेसर थे और इन्होंने अपने बच्चों के ऊपर ही ये जो परीक्षण है वो करके देखे थे और उसी के आधार पर उन्होंने जो रिजल्ट थे वो निकाले थे। तो ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है कि jean Piaget ने किसके ऊपर, मतलब अपने जो परीक्षण थे जो किसके ऊपर किए थे, तो अपने बच्चों के ऊपर ही किए थे। ठीक है फ्रेंड्स, कुछ लोगों को परेशानी हो रही थी कि ये जो नोट्स हैं ये हिंदी मीडियम में हैं, तो हाँ ये हिंदी मीडियम में है, लेकिन मैंने यहाँ पर आप लोगों के लिए टर्म इंग्लिश में भी नोट कर दी है। जो संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत है उसको क्या कहते हैं, cognitivedevelopment theory. तो आप लोगों से ये क्वेश्चन भी बनता है कि jean Piaget के द्वारा दी गई थ्योरी का क्या नाम है, तो संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत यानी cognitivedevelopment theory किसके द्वारा दी गई है, jean Piaget के द्वारा दी गई है। ओके, क्लियर। अब देखिए फ्रेंड्स, अब तक हमने क्या पढ़ा है कि भाई कितनी इंद्रियां होती हैं, पांच इंद्रियां होती हैं। जो हमारे सेंसर ऑर्गन्स होते हैं कितने होते हैं, फाइव होते हैं। फाइव कौन कौन से, आँख, कान, नाक, त्वचा, हमारी स्किन और हमारी जीभ। ठीक है, लेकिन जो jean Piaget थे उन्होंने क्या माना था कि भाई ये जो पांच इंद्रियां हैं इनके साथ साथ हमारी एक इंद्री और भी काम करती है, और वो इंद्री कौन सी है, हमारी मन। ठीक है, जो छठी इंद्री, जो jean Piaget के अकॉर्डिंग जो छठी इंद्री थी वो किसको माना गया था, मन को माना गया था। वो कहते थे कि कोई भी जो काम होता है, किसी भी चीज़ का जो संज्ञान लिया जाता है वो इन पाँच प्लस एक इन छः इंद्रियों के द्वारा मिलकर के लिया जाता है। किसी भी चीज़ का जो ज्ञान होता है, आँख, कान, नाक, त्वचा, जीभ, साथ में उसके साथ क्या जुड़ता है, मन जुड़ता है, तभी किसी चीज़ के बारे में संज्ञान लिया जाता है, तभी किसी चीज़ के बारे में नॉलेज होती है। ओके, क्लियर यहाँ तक। अब देखिए फ्रेंड्स, इन्होंने जो अपना सिद्धांत दिया था 1922 से 32 ईस्वी के बीच जीव विज्ञान के आधार पर बालक विकास को स्पष्ट किया। 1922 से 32 के बीच में इन्होंने बच्चों के ऊपर क्या किए थे, परीक्षण किए थे और बाल विकास को स्पष्ट किया था। ओके, और एक बात और भी बताई थी, इन्होंने बताया था कि जो इनसे जो ज्ञान मिलता है आँख, कान, नाक, त्वचा, जीभ से, वो तो हमारा कैसा होता है, सत्य ज्ञान होता है, लेकिन जो हमारे मन से जो ज्ञान मिलता है वो हमारा कैसा होता है, काल्पनिक होता है, आभासी होता है। वैसे इतने डिटेल में आप लोगों से जाएंगे नहीं, ठीक है। अगर आप लोगों से पूछा जाता है कि विकासात्मक मनोविज्ञान का जनक कौन है, डेवलपमेंट जो है हमारा, उसके विकासात्मक मनोविज्ञान के जो जनक हैं वो कौन बन जाते हैं, क्योंकि इन्होंने क्या दिया है, संज्ञानात्मक विकास थ्योरी दी है, cognitivedevelopment theory दी है, तो jean Piaget को ही क्या कहा जाता है, विकासात्मक मनोविज्ञान का जनक भी कहा जाता है। ओके, अब जो जीन पियाजे हुए थे फ्रेंड्स, उन्होंने चार स्टेज दी थी। तो वो चार स्टेज बताने से पहले मैं आप लोगों को कुछ कंसेप्ट क्लियर करवाऊंगी ताकि आप लोगों को इनमें कन्फ्यूजन ना रहे। देखिए, मैं आपको ये तीन चार जो टर्म है ये क्लियर करवा देती हूँ पहले, क्योंकि यहाँ से भी काफ़ी बार एग्जाम में क्वेश्चन बनता है। सबसे पहली जो है स्कीमा। आप लोगों से हिंदी में ऐसे स्कीमा लिखा आएगा और इंग्लिश में S C H E M A schema इस तरह से लिखा आएगा कि जो स्कीमा होता है वो क्या होता है। तो हमसे क्वेश्चन में क्या देगा कि किसी कोई व्यक्ति है, कोई बच्चा है, उसके अंदर जो ऑलरेडी जो नॉलेज है वो पहले से ही सेव है, तो उसको क्या बोलते हैं, स्कीमा बोलते हैं। तो उसको क्या बोलेंगे, स्कीमा बोलेंगे। ठीक है, क्या लिखा हुआ है मैंने कि क्रिया के समानांतर होने वाली क्रिया, यानी बच्चा जब से जन्म लेता है तब से जाकर के वो जिस उम्र तक पहुंचते पहुंचते जो भी चीज़ें सीखता रहता है, उद्दीपन होते रहते हैं, स्टिमुलस होते रहते हैं, रेस्पॉन्स देता रहता है, तो इन सब के द्वारा उसके अंदर कुछ जो नॉलेज है वो अपने आप क्या होती रहती है, गेन होने लगती है और उसके अंदर स्टोर होने लगती है। तो वो जो ज्ञान उसके अंदर ऑलरेडी सेव हो जाता है, जो कि जन्म से ही शुरू हो, स्टार्ट हो जाता है सेव होना, तो उसको क्या बोलते हैं, स्कीमा बोलते हैं। उसको क्या बोलेंगे, स्कीमा बोलेंगे। क्लियर, स्कीमा का कंसेप्ट समझ में आया। अब देखिए हमारे पास एक टर्म आती है अनुकूलन। अब इंग्लिश में भी याद कीजिएगा क्योंकि काफ़ी जगह पे आप लोगों को सिर्फ इंग्लिश वाली ही टर्म में दी जा सकती है। अनुकूलन जो है इंग्लिश में देखिए अडप्टेशन जो होता है, तो अडप्टेशन में क्या करता है, अडप्टेशन अनुकूलन क्या होता है कि भाई परिस्थितियाँ जो भी हों, चाहे अच्छी परिस्थितियाँ हों चाहे बुरी परिस्थितियाँ हों, उनके अनुसार व्यक्ति अपने आप को ढाल लेता है, तो उसी को क्या कहते हैं, अडप्टेशन कहते हैं। बच्चा होता है, बड़ा होता है, कोई भी होता है, उसको जैसी परिस्थितियाँ मिलती हैं उसी अनुसार वो ढल जाता है, तो उसको क्या कहा जाता है, अडप्टेशन कहा जाता है। ये टर्म आपको ध्यान रखनी है, यहाँ से भी क्वेश्चन बन सकता है कि परिस्थितियों के अनुसार अपने आप को ढाल लेना, जो भी कंडीशंस होती हैं, जो भी सिचुएशंस होती हैं, उनके अनुसार खुद को ढाल लेना क्या कहलाता है, अडप्टेशन कहलाता है। ओके, अब जो अडप्टेशन होता है वो दो तरीके का हो सकता है। देखिए दो तरीका का किस तरह से होता है, वो कौन कौन से होते हैं। एक होता है आत्मसातीकरण और दूसरा होता है समंजन। कभी कभी यहाँ पर समायोजन भी मिल जाता है, समंजन। ठीक है, आत्मसातीकरण को इंग्लिश वाला नाम ध्यान रखिएगा, क्या बोलते हैं, एसिमिलेशन। और जो समंजन है उसको क्या बोलते हैं, अकोमोडेशन। ठीक है, दो टर्म मैंने आपको बताई। पहले मैंने आपको स्कीमा बताया, स्कीमा क्या होता है कि जो भी नॉलेज ऑलरेडी सेव्ड होती है हमारे माइंड में वो हमारा क्या है, स्कीमा है। ओके, उसके बाद क्या करता है, कोई भी व्यक्ति है, कोई भी बच्चा है, क्या करता है, अडप्टेशन करता है। तो अडप्टेशन भी दो तरीके से होता है, एक एसिमिलेशन और एक अकोमोडेशन। वो एसिमिलेशन और अकोमोडेशन में क्या डिफरेंसेस होता है उनको देखिए। देखिए डेफिनेशन क्या दी गई है आप लोगों को, नए विचार या अनुभव को अपने पुराने अनुभवों के साथ जोड़ लेता है या उनके साथ अनुकूलित हो जाता है, तो वो तो क्या कहलाता है, आत्मसातीकरण कहलाता है, एसिमिलेशन कहलाता है। यानी कोई भी जो नए विचार है, कोई बच्चा है जो नए विचारों को देखता है, उनको सीखता है, वहाँ से जो अनुभव मिलते हैं उनको उसके जो, जो प्रीवियस जो एक्सपीरियंस होते हैं, उसके जो पुराने जो अनुभव होते हैं उनके साथ जोड़ करके आगे बढ़ता है, उनके साथ अनुकूलित हो जाता है, उनके साथ अडप्ट कर लेता है उनको वो, तो वो क्या कहलाता है, एसिमिलेशन कहलाता है। ओके, समंजन क्या होता है एक बार डेफिनेशन देख लीजिए, फिर मैं आप लोगों को एक एग्जाम्पल की हेल्प से समझाऊंगी। जो समंजन है, जो हमारा अकोमोडेशन है, उसकी डेफिनेशन देखिए क्या होगी। जब कोई व्यक्ति है, कोई बालक है, वो अपने पुराने अनुभवों का परिमार्जन, उनका शुद्धिकरण कर लेता है, मॉडिफिकेशन कर लेता है, किसके अनुसार, नए अनुभवों के अनुसार, और नए विचारों में ढल जाता है, तो वो क्या कहलाता है, अकोमोडेशन कहलाता है। यानी देखिए अकोमोडेशन क्या हुआ कि भाई व्यक्ति के अंदर अपने जो पुराने विचार हैं, ठीक है, अब उसके पास क्या आए, नए विचार आए, तो उसने क्या किया, अपने पुराने विचारों में क्या कर दिया, उनको मॉडिफाई कर दिया, उनके अंदर परिवर्तन कर दिया, ठीक है, और जो नए विचार थे उनके अनुसार अब क्या हो रहा है, वो ढलना सीख रहा है।
तो देखिए ये जो एसिमिलेशन और अकोमोडेशन का जो प्रोसेस है इसको देखिए इस तरीके से समझते हैं। एसिमिलेशन और अकोमोडेशन में क्या डिफरेंस होता है, आज के बाद आप लोगों को कोई भी डाउट नहीं रहेगा। देखो, saw this four legged animal for the first time. अब मान लो कोई बच्चा है, ठीक है, उसने इसको पहली बार देखा, अब भाई उसको एक भूरा कुत्ता दिखाई दिया, ठीक है, तो उसने क्या देखा, उसका जो दिमाग था उसने क्या सोचा कि भाई ये क्या है, एक डॉग है। उसका जो पहले से जो उसका स्कीमा है वो क्या बन गया कि जो चार जो पैरों वाला जो जानवर होता है उसको क्या कहते हैं, डॉग कहते हैं। तो ये स्कीमा उसके दिमाग में फिट हो गया। ये स्कीमा उसके दिमाग में क्या हो गया, एक सेकंड रुको, एक सेकंड, उसके दिमाग में ये क्या बन गया, एक नॉलेज बन गई, एक स्कीमा बन गया कि भाई जो चार जो होते हैं जिसके भी पैर होंगे वो क्या होगा, एक डॉग होगा, ठीक है। फिर उसने एक और दूसरा कुत्ता देखा तो उसको फिर उसको क्या लगा कि भाई ये क्या है, डॉग ही है, जिसके चार जो पैर होते हैं वो क्या होता है, डॉग होता है, ठीक है। तो अब उसके दिमाग जो है उसने क्या स्कीमा बना लिया, उसके अंदर क्या नॉलेज हो गई, उसके अंदर क्या नॉलेज हो गई, उसके अंदर ये नॉलेज ऑलरेडी सेव्ड हो गई कि जिसके चार जानवर होते हैं, ठीक है, वो लाल रंग का जो होगा तो वो क्या होगा, एक कुत्ता होगा, ऐसा उसने सोच लिया। अब भाई थोड़े दिनों बाद उसके अंदर जो एग्जिस्टिंग, ये तो उसका क्या हो गया, एसिमिलेशन हो गया। क्या हो गया, ये इसका एसिमिलेशन हो गया। लेकिन थोड़े दिन के बाद क्या हुआ कि वो किससे मिला, एक बिल्ली से मिला। उसने एक बिल्ली को देखा तो क्या कहने लगा बिल्ली को, भाई ये बिल्ली क्या है, एक कुत्ता है, क्योंकि इसके क्या है, चार टांगे हैं। तब उसको बताया गया कि नहीं बेटा, ये जो चार टांगों का ये जो जानवर है जो दिखाई दे रहा है, इसकी जो मूछें हैं ये क्या है, एक कैट है, ये एक बिल्ली है। तो अब उसने क्या कर लिया, अपने जो उसके विचार थे उसके अंदर उसने परिमार्जन कर लिया, उनका मॉडिफिकेशन कर लिया। उसने ये रियलाइज़ कर लिया कि भाई जो भी चार जो टांगों वाले जो जानवर होंगे वो सिर्फ ही डॉग ही नहीं होते, वो क्या हो सकते हैं, कैट भी हो सकती है, ठीक है। समझ में आया? एक बार दोबारा से देखिए। देखो ये एक कुत्ता था, ठीक है, और जब इसने उस कुत्ते को देखा, पूछा भाई ये क्या है, तो उसको बताया गया भाई ये एक डॉग है जिसके चार जानवर हो-, चार जो उसकी टांगे होती है वो क्या होता है, एक डॉग होता है।
तो उसके अंदर ये स्कीमा हो गया कि भाई जो चार टांगों वाला जो जानवर होगा उसको क्या कहते हैं, डॉग कहते हैं। तो ये उसका क्या हुआ, एसिमिलेशन हुआ, ये उसका क्या हो गया, एसिमिलेशन हो गया ये वाला प्रोसेस। लेकिन जब उसने बिल्ली को देखा और फिर अपने जो उसके विचार थे उसके अंदर क्या कर लिया, मॉडिफिकेशन कर लिया कि भाई जिसके जब चार टांगे होती हैं वो सिर्फ डॉग ना होकर के वो क्या हो सकते हैं, कैट भी हो सकते हैं, ठीक है। तो ये उसका क्या हो गया, अकोमोडेशन हो गया। भाई उसके जो पुराने जो विचार थे उसमें उसने अपने नए विचारों के अनुरूप क्या कर लिया, मॉडिफिकेशन कर लिया। ओके, क्लियर, समझ समझ में आ गया। अब देखिए एक जो टर्म आती है इक्वलिब्रियम। अब इक्वलिब्रियम क्या होता है, जो एसिमिलेशन होता है और अकोमोडेशन होता है, उन दोनों के बीच में जो तालमेल बैठाने वाला जो प्रोसेस होता है उसको क्या कहते हैं, इक्वलिब्रियम कहते हैं। ओके, नेक्स्ट देखिए संज्ञानात्मक विकास की अवस्थाएं। अब आ जाती हैं हमारे पास स्टेजेस कॉग्निटिव डेवलपमेंट की। क्या क्या स्टेजेस होती हैं, चार स्टेजेस होती हैं, एक एक करके देखते हैं। सबसे पहले सेंसरी मोटर स्टेज कौन सी आती है, सेंसरी मोटर स्टेज, संवेदी पेशीय गामक अवस्था। ओके, कब से कब तक होती है, जन्म से दो वर्ष तक होती है। ये जो अवस्था होती है इसके अंदर जो बच्चा जो भी सीखता है वो किसके आधार पर सीखता है, संवेदनाओं से सीखता है। किससे सीखता है, संवेदनाओं से सीखता है, अपनी सेंसरी ऑर्गन से सीखता है। ओके, इसके अंदर क्या क्या सीखता है, उसके अंदर क्या आ जाती है, अनुकरण की अवस्था आ जाती है। इस अवस्था में बालक में क्या हो जाता है, भाषा का विकास होने लगता है। तो त्वचा, कान, आँख सर्वाधिक सक्रिय हो जाते हैं। भाई बच्चा जो है उसके प्रति आप जब भी मतलब उसको बोलते हो, जन्म लेता है जब बच्चा, उसके बाद जब बच्चा छोटा होता है, दो साल से कम का होता है, तो वो किससे देखता है, अपनी आँख, कान, नाक वहीं से ही करता है ना आप लोगों को। आप उसको हंसाओगे तो हंसेगा देख करके आपको, तो सारी जो उसकी संक्रियाएँ होती हैं वो कहाँ से करता है, अपने सेंसरी ऑर्गन से करता है। तो ये हमारी क्या है, सेंसरी मोटर स्टेज है। ओके, इसके अंदर आप लोगों को जो ध्यान में रखना है वो क्या ध्यान रखना है, ऑब्जेक्ट परमानेंस, कि इसमें बच्चे के अंदर क्या आ जाती है, ऑब्जेक्ट परमानेंस आ जाती है। यानी कोई चीज़ अगर हम कहीं पर रख कर भूल भी जाते हैं तो हमें नहीं मिलेगी वो चीज़, लेकिन बच्चे के दिमाग में रहेगी कि भाई हाँ कल वहाँ पे चीज़ रखी थी तो आज भी वहीं रखी होगी। तो उसके दिमाग में क्या बन जाती है, ऑब्जेक्ट परमानेंस, वस्तु स्थायित्व। तो क्वेश्चन कैसे मिलेगा आपको कि बच्चे के अंदर ऑब्जेक्ट परमानेंस का जो गुण है वो कौन सी अवस्था में आता है, तो कौन सी में आता है, संवेदी पेशीय गामक अवस्था, सेंसरी मोटर स्टेज में आता है। ओके, क्लियर। अब देखिए फ्रेंड्स आगे यहाँ पे बालक में भाषा का विकास मतलब शुरू होना भी आरंभ हो जाता है। पूर्व संक्रियात्मक अवस्था, प्री ऑपरेशनल स्टेज जो होती है दो से सात वर्ष तक होती है। इसमें बच्चा क्या हो जाता है, परिवार का एक्टिव मेंबर बन जाता है। ओके, बच्चे के अंदर एनिमिज्म, ये ध्यान रखना, एनिमिज्म जो है, एनिमिज्म का जो क्रिया है बच्चे के अंदर आ जाती है। जीववाद की प्रक्रिया, सजीववाद की, यानी बच्चा क्या करता है, किसी भी चीज़ को क्या मानता है, सजीव मानता है। बच्चे के पास अपनी डोल होती है, आप लोगों ने देखा होगा मोस्टली जो गर्ल्स होती हैं, ठीक है, इस यहाँ पे मैं कोई जेंडर बायस नहीं कर रही हूँ, ठीक है, वो क्या करती हैं, अपनी गुड़िया से खेलती हैं। तो जो उनकी डोल होगी वो उसको क्या करेंगी, खाना खिलाएंगी, उसको टाइम पे सुलाएंगी, उसको अगर कोई छेड़ देगा तो कहेंगी हाँ उसको लग गई, रोने लग गई, ऐसा करते हैं ना बच्चे, ठीक है।
आपके घर में बच्चे होंगे, आप भी देखते होंगे। तो ये जो प्रोसेस होता है ये कौन सा होता है, जीववाद होता है। और ये कौन सी स्टेज में होता है, पूर्व संक्रियात्मक में होता है। नाम से ही क्लियर है, पूर्व संक्रियात्मक, यानी जब बच्चा क्रिया करना स्टार्ट करेगा उससे पहले की जो प्री ऑपरेशनल स्टेज, ठीक है। आगे देखिए, बच्चे और क्या सोचने लगते हैं कि बच्चों का जो एक नियम है वो सभी जगह पर लागू होता है। जैसे कि राधा की माँ के बाल लंबे हैं तो सभी की माँ के बाल क्या होंगे, लंबे होंगे। बच्चे ऐसा सोचने लगते हैं भाई, जैसे कि राधा जो है उसकी जो मम्मी है उसके बाल लंबे हैं तो बच्चे क्या सोचेंगे, भाई जितनी भी माएँ हैं उन सभी के बाल क्या होते हैं, लंबे होते हैं। ओके, ये कैसा होता है, प्रबल जिज्ञासु काल होता है, सिंबल्स की नॉलेज आने लगती है, अनुसरण की अवस्था करने लगता है, अपलटावी अवस्था होती है। अपलटावी यानी रिवर्सिबिलिटी नहीं होती, ठीक है। ईगोसेंट्रिज्म होता है। ईगोसेंट्रिज्म से क्या समझते हो, बच्चा सिर्फ अपने बारे में सोचता है, भाई जो उसने जिद कर ली वही क्या है, सही है, बाकी सब क्या है, गलत है। अपलटावी अवस्था, जैसे कि बच्चे को अगर हम लोग ऐसे बोल दें फोर प्लस सिक्स कितने हुए, टेन, तो ये तो कर देगा, लेकिन जब उसको सिक्स प्लस फोर पूछे जाए तब नहीं बता पाता वो, ठीक है। तो ये सब किस में होते हैं, प्री ऑपरेशनल स्टेज में होते हैं। अगर आप लोगों को वीडियो समझ में आ रही है, पसंद आ रही है तो लाइक कर दीजिएगा, इससे मुझे भी पॉजिटिव मोटिवेशन मिलता है, और एक कमेंट भी जरूर डालिएगा। अगर आप लोगों को कुछ डाउट है तो भी आप लोग कमेंट कर सकते हैं। नेक्स्ट देखिए फ्रेंड्स, जो कंक्रीट ऑपरेशनल स्टेज आती है, मूर्त संक्रियात्मक अवस्था आती है, सात से ग्यारह वर्ष आती है। उसमें क्या करेगा बच्चा, रिवर्स, रिवर्सिबल थिंकिंग करने लगेगा, यानी पलटावी चिंतन की अवस्था आ जाती है बच्चे के अंदर। अगर बच्चा फोर प्लस सिक्स को टेन कर पा रहा है तो सिक्स प्लस फोर को भी बता पा रहा है कि वो टेन होंगे, ठीक है। गणना से संबंधित प्रारंभिक व्यवहार, बच्चे के अंदर कैलकुलेशन सीखने लगता है सात से ग्यारह वर्ष का बच्चा। मूर्त वस्तुओं के नाम से ही क्लियर है भाई, कंक्रीट यानी जिस भी चीज़ को देखेंगे उसके बारे में सोचना क्या कर देता है, शुरू कर देता है। जो चीज़ नहीं दिखाई दे रही उसके बारे में नहीं सोचता है। वैचारिक काल अवस्था, विचार करने लगता है। हिपोथेटिकल थिंकिंग, जैसे कि मान लो उसको कोई उदाहरण देकर के हम समझाते हैं तो उस उदाहरणों पर ही वो क्या करता है, यहाँ पे बच्चे में क्या आने लगती है, आगमनात्मक तर्कना आने लगती है, उदाहरणों के ऊपर तर्क करने लगता है। ओके, तो ये सब किस में होता है, कंक्रीट ऑपरेशनल स्टेज में होता है। नेक्स्ट आती है औपचारिक या अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था, ग्यारह से पंद्रह सोलह वर्ष की अवस्था में होती है, जिसको फॉर्मल ऑपरेशनल स्टेज बोलते हैं, ठीक है। इसके अंदर क्या करता है, बच्चे में एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग आ जाती है, जिन चीज़ों को वो नहीं देख रहा है उनके बारे में भी सोचना शुरू कर देता है। पूर्ण परिपक्व होने लगते हैं बच्चे। बालक की बुद्धि का जो अधिकतम विकास है वो पंद्रह सोलह वर्ष की अवस्था तक ही हो जाता है। और सोचने का, थिंकिंग करने का, तर्क वितर्क करने का, रीजनिंग, लॉजिकल रीजनिंग का, ये सबसे क्या होता है, उच्चतम स्तर होता है, सबसे हाईएस्ट लेवल होता है। ओके, यहाँ पे बच्चा क्या करता है, नियमों के ऊपर तर्क करता है। यहाँ पे बच्चे को नियम के आधार पर समझाया जाता है और उन नियमों के ऊपर क्या करने लगता है, बच्चा तर्क वितर्क करने लगता है। तो फ्रेंड्स, ये चारों स्टेज थी, मुझे लगता है आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गई होगी। एक बार आप लोगों को थोड़ा सा रिवाइज़ करवा देती हूँ। देखिए क्या क्या पढ़ा हमने, फटाफट से देखिए। जीन पियाजे पढ़ा, कहाँ के थे, स्विट्जरलैंड के थे, ठीक है। क्या क्या थे, एक बायोलॉजी प्रोफेसर थे। इन्होंने कौन सी थ्योरी दी है, cognitivedevelopment theory दी है, संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत दिया है। यहीं से क्वेश्चन बनेंगे, ठीक है आपके पास।
उसके बाद हमारे पास क्या आया था कि जो टर्म आई थी, स्कीमा क्या होता है, ऑलरेडी जो भी ज्ञान जो सेव्ड होता जाता है वो क्या होता है, स्कीमा होता है, ठीक है। स्कीमा जन्म से ही स्टार्ट हो जाता है। एसिमिलेशन और अकोमोडेशन में क्या डिफरेंस होता है, एसिमिलेशन क्या होता है कि भाई बच्चे के अंदर क्या होते हैं, जो भी उनके जो पुराने जो ज्ञान, पुराना जो उसके अंदर जो नॉलेज होती है उसके बारे में क्या करता है, जो उसके नए विचार जो आते हैं तो अपने पुराने अनुभवों के साथ उनको जोड़ लेता है। जैसे किसी कुत्ते को देखता है तो उसको बताया, उसको पहले से पता है कि भाई जिसके चार टांगे होंगी वो क्या होता है, कुत्ता होता है, तो उस, वो क्या कर लेता है, एसिमिलेशन कर लेता है अपने दिमाग के अंदर, जो उसके नए विचार थे वो पुराने अनुभवों के साथ मिल जाते हैं। कि उसने पहले देखा था चार टांगों वाला एक कुत्ता था, तो अब उसको अगर दूसरा भी चार टांगों का जानवर दिखाई दिया तो वो क्या है, एक कुत्ता ही है, ठीक है, इस तरीके से कर लेता है। लेकिन अकोमोडेशन में क्या करेगा, उसको कुत्ते और बिल्ली का जो डिफरेंस है वो समझ में आने लगेगा, वो अपने विचारों के अंदर क्या कर लेगा, मॉडिफिकेशन कर लेगा, ओके। उसके बाद चार स्टेजेस पढ़ी हैं हमने, कौन कौन सी, सेंसरी मोटर स्टेज ध्यान से देखना, प्री ऑपरेशनल स्टेज और हमारी कंक्रीट ऑपरेशनल स्टेज और लास्ट वाली क्या थी, फॉर्मल ऑपरेशनल स्टेज, ठीक है। तो उसमें के अंदर हमने क्या पढ़ा था कि जो हमारी जो पहली जो स्टेज है संवेदी पेशी है, वहाँ पे संवेदियाँ ज़्यादा एक्टिव होती हैं। बच्चे के अंदर क्या आता है, ऑब्जेक्ट परमानेंस आती है। जो पूर्व संक्रिया प्री ऑपरेशनल स्टेज थी उसके अंदर ध्यान रखिएगा, आपसे पूछा जा सकता है कि एनिमिज्म जो है वो बच्चे के अंदर उसका गुण कब आता है, एनिमिज्म का, तो कब आता है, प्री ऑपरेशनल स्टेज में आता है। उसके बाद हमारा क्या आया था, मूर्त संक्रियात्मक। मूर्त संक्रियात्मक में क्या जाएगा, बच्चा पलटा भी चिंतन करने लगेगा, जो मूर्त वस्तुएं उसको दिखाई दे रही हैं उसके बारे में सोचना आरंभ कर देगा। अमूर्त में हमारा क्या आया था, उसके अमूर्त चिंतन करने लगेगा। सबसे हाईएस्ट लेवल अगर पूछा जाता है, हाईएस्ट थिंकिंग की जो, जो स्टेज है वो पूछी जाए तो वो कौन सी होगी, फॉर्मल ऑपरेशनल स्टेज। बस यही हमारा क्या था, जीन पियाजे का सिद्धांत था। उम्मीद करती हूँ आप लोगों को अच्छे से समझ में आया होगा। Thanks for watching me, thanks for watching this video. अगर आप लोग ये पेड नोट्स लेना चाहते हैं तो आप दिए गए आप लोगों को एक नंबर मैंने जो प्रोवाइड कर रखा है उस नंबर पर आप लोग कॉन्टैक्ट करके ये पेड नोट्स ले सकते हैं, ठीक है। तो चलिए वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं।